किंग कोहली यानि विराट कोहली ने अपने करियर का 45 वंडे शतक गुवाहाटी में श्री लंका के खिलाफ जड़ दिया इस पारी में विराट कोहली शुरुवाद से ही अग्रेसिव नजर आ रहे थे 139 की स्ट्राइक रेट से विराट कोहली ने 113 रन मनाई जिसमें 12 चौके और एक चक्का भी शामिल है इस धुआदार पारी के बाद से ही विराट के फैंस बेहत खुश हैं लंबे अरसे के बाद अपने स्टार खिलाडी को इस फॉर्म में देख कर सभी एक्साइटिड है विराट कोहली के बल्ले से काफी अरसे के बाद रन निकल रही है विराट कोहली ने बांगलादेश टूर के बाद ब्रेक लिया था और अपने परिवार के साथ वक्त विताया इस दौरान विराट कोहली भट्टी के रंग में भी नजर आये थे विराट कोहली अपनी पत्नी अनुष्का शर्मा और बेटी वामिका को लेकर व्रिंदावन गए थे व्रिंदावन में मोग कैंची धाम और श्रीहित धाम पहुंचे थे श्रीहित धाम में उन्होंने महंत से प्रवचन भी सुना था इस दोरान पूरा कोहली परिवार ध्यान में नजर आया था 1200 से ज्यादा दिनों का सूखा विराट कोहली ने चटगाओं में 113 रनों की पारी खेल कर पाटा था अब एक बार फिर से विराट के बल्ले से शतक निकला है प्रिकेट फैंस के लिए ये खुश खबरी से कम नहीं है कि विराट की ऐसी जोरदार बाक्सी होई है टाइमस नौन अब भारत डिजिटल ओरिजिनल्स की रिपोर्ट